नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर हम क्या देखने वाले हैं, BA पार्ट 3rd का यहाँ पर हिस्ट्री के सेकंड पेपर का ये एमसीक्यू का हमारा पार्ट रहने वाला है। पार्ट क्या रहने वाला है, पार्ट रहने वाला है सेकंड। पार्ट फर्स्ट जो था उसमें मैंने आपको 81 तक क्वेश्चन करा रखे थे। अब हम क्या देखने वाले हैं, एट्टी, सॉरी, 80 क्वेश्चन करा रखे थे। अब 81 से हम 80 से आगे देखने वाले हैं, ठीक है, 80 से आगे देखने वाले हैं। ये आपका कौन सा रहने वाला है, ये आपका पार्ट सेकंड रहने वाला है, ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चनों का। किसका, एमसीक्यू क्वेश्चनों का। और जिन लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो ये आपको 2 से 3 बुकों की आपको क्या दी जा रही हैं, पीडीएफ दी जा रही हैं, ठीक है। फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों हिस्ट्री के BA पार्ट थर्ड की बुक क्या है, आपको टेलीग्राम पे जाके आपको डाउनलोड करना पड़ेगी। आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है भाई, आपको डाउनलोड करना ही पड़ेगी। अगर वहाँ से एमसीक्यू में आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिस करना है तो बिल्कुल आप टेलीग्राम पर जाके वह पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर अच्छी प्रकार से पढ़ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर तो सिर्फ मैं सिर्फ एक बुक के, ठीक है, कुछ एमसीक्यू कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूँ। बाकी आपको क्या मिलेंगे बहुत सारे, ठीक है, कम से कम हंड्रेड मतलब वन एक हज़ार प्लस क्वेश्चन आपको वहाँ पर देखने को मिलने वाले हैं, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। 700-800 क्वेश्चन तो कंटिन्यू आपके लिए मिलेंगे ही पीडीएफ के अंदर, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई, अब क्या देखते हैं हम, क्यों देखते हैं क्वेश्चनों के लिए, ठीक है, आगे बढ़ते हैं फिर। बिल्कुल, तो भाई बढ़ते हैं अब हम क्वेश्चनों की ओर। तो यहाँ पर 81, 80 तक हमने क्वेश्चन क्या रखे थे, सारे के सारे हमने देख लिए थे, ठीक है। अब हम क्या देखने वाले हैं, 81 से देखने वाले हैं आगे की ओर। तो बढ़ते हैं क्वेश्चनों की ओर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने हो जाता है इस प्रकार से 81, राष्ट्रीय संघ की उत्पत्ति कब हुई थी, ये आपको बताना है। राष्ट्रीय संघ की उत्पत्ति कब हुई थी, फटाफट इसका आंसर दीजिएगा, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। और आपको बता दूं कुछ क्वेश्चनों में आपको क्या मिलेंगे, देखने को मिलेंगे टिक, और बाकी किसी में आपको देखने को टिक नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं बिल्कुल भाई, तो क्वेश्चनों को हम देख लेते हैं फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा आंसर रहने वाला है, बिल्कुल राइट आपका 10 जनवरी 1920 या 1 जनवरी 1920 या फिर 12 जनवरी 1920, इसमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर कौन सा आपका रहने वाला है, फटाफट भी इसका आंसर दीजिएगा, ठीक है। इसका आंसर क्या रहने वाला है, 10 जनवरी 1920 यहाँ पर हो जाएगा। राष्ट्र संघ की उत्पत्ति कब हुई थी, 10 जनवरी 1920 में हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, मुसोलिनी ने किस दल का निर्माण किया था, ये आपको बताना है। जो मुसोलिनी था उसने किस दल का निर्माण किया था, काली तुर्की, पीली तुर्की, नीली तुर्की, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। तो मुसोलिनी ने किस दल का निर्माण किया था, काली तुर्की का निर्माण किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। कुछ ऑप्शनों पे आपको देखने को मिलेगा, बाकी किसी पर आपको देखने को नहीं मिलने वाला। 10 से 12 ही टिक लगे हैं, बाकी किसी पे टिक लगे हुए नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं 83, यहाँ कह रहा है युवा तुर्कों ने किसका निर्माण किया। जो युवा तुर्क थे उन्होंने किसका निर्माण किया था, राष्ट्रीय संगठन और सुधारकों का दल, क्रांतिकारी दल, संगठन और क्रांतिकारी दल। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर का राइट हो जाएगा, संगठन और सुधारकों का दल का निर्माण इन्होंने किया था युवा तुर्कों ने। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम।
बल्कान युद्ध, जो प्रथम बल्कान युद्ध जो हुआ था, ठीक है, प्रथम बल्कान युद्ध किस संधि से समाप्त हुआ? जो प्रथम बल्कान युद्ध हुआ था वह किस संधि से समाप्त हुआ था, ये आपको बताना है। पेरिस, बर्लिन, लंदन या फिर वियना। तो कौन सा बिल्कुल राइट आंसर हमारा रहने वाला है? तो जो प्रथम बल्कान युद्ध हुआ था वह किस संधि से समाप्त हुआ था? तो ये लंदन की संधि से समाप्त हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रथम विश्व युद्ध कब सब कब आरंभ हुआ? तो प्रथम विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था ये तो सभी को पता है, 1914 में आरंभ हुआ था और 1918 में समाप्त हो गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? तो वही रिपीटेड क्वेश्चन हमने बताया, 1918 में क्या हो गया था, समाप्त हो गया था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं फिर नेक्स्ट को देखिएगा, प्रथम विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ था? 1918 में, ठीक है। यहाँ कह रहा है बरसाए कहाँ स्थित है? जो बरसाए है, बरसाए की संधि वगैरह होती नहीं, तो बरसाए कहाँ स्थित है? जर्मनी, इटली, फ्रांस या फिर इंग्लैंड। तो इस पर भी टिक लगा हुआ है, कोई बात नहीं है, फ्रांस में हुआ था, ठीक है। जो बरसाए है कहाँ पर है? फ्रांस में है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय संघ कब स्थापित हुआ? प्रथम विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, प्रथम बल्कान युद्ध के बाद या फिर द्वितीय बल्कान युद्ध के बाद। तो आपको पता है राष्ट्र संघ कब स्थापित हुआ था? प्रथम विश्व युद्ध के बाद स्थापित हुआ था, ठीक है। इससे पहले हमने इसकी डेट भी देखी थी 1920 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये कह रहा है कौन सा देश राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ? कौन सा देश जो था वो राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ था, ये आपको बताना है। जर्मनी, अमेरिका, स्पेन या फिर इंग्लैंड। जर्मनी में तो हुआ था, स्पेन भी हुआ था और इंग्लैंड भी हुआ था, मगर जो अमेरिका है वो राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ था, ठीक है। कौन सा देश राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ था? अमेरिका राष्ट्र संघ में सम्मिलित नहीं हुआ था। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर रूस में बोल्शेविक क्रांति कब हुई? जो रूस था उसमें बोल्शेविक क्रांति जो हुई थी वो कब हुई थी आपको बताना है। नवंबर उन्नीस सौ सत्रह में, नवंबर उन्नीस सौ, अक्टूबर उन्नीस सौ सत्रह में, जुलाई उन्नीस सौ सत्रह में या फिर अगस्त उन्नीस सौ सत्रह में। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? नवंबर 1917 में रहने वाला है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का बिल्कुल राइट। आगे बढ़ते हैं, बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया? जो बोल्शेविक क्रांति थी उसका नेतृत्व किसने किया था? लेनिन ने, ट्रॉट्स्की ने, या फिर हो जाएगा तुम्हारा स्टालिन ने, इनमें से कोई नहीं। तो बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व जो किया था वो किसने किया था ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का लेनिन ने किया था। आगे देखते हैं, लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? बहुत important question, 1922, 1924, 1926, 1927, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो लेनिन की जो मृत्यु हुई थी वो 1924 में हुई थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का 1924। आगे बढ़ते हैं, हिटलर जर्मनी का प्रधानमंत्री कब बना? 1930, 1932, 1933, 1934।
जो हिटलर प्रधानमंत्री बना था तो 1932 में हिटलर प्रधानमंत्री बना था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मुसोलिनी कब पैदा हुआ? जो मुसोलिनी था वो कब पैदा हुआ था ये आपको बताना है। 1832, 1833, 1834, 1835। मुसोलिनी कब पैदा हुआ? बिल्कुल, मुसोलिनी कब पैदा हुआ था ये आपको बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा आंसर खा घा, क्या हो जाएगा 1835। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जन्म हुआ था, बात एक ही है। इटली में फा, फासिस्ट पार्टी की फासिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई? इटली में फासिस्ट पार्टी की जो स्थापना हुई थी वह कब हुई थी ये आपको बताना है। मार्च 1919 में, मार्च 1920 में, अप्रैल 1921 में, अप्रैल 1922 में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो जो इटली में फासिस्ट पार्टी की जो स्थापना हुई थी वो मार्च 1919 में हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रथम विश्व युद्ध से पहले मुसोलिनी के दल का क्या नाम था? प्रथम विश्व युद्ध जो हुआ था उससे पहले जो मुसोलिनी का दल था उसका क्या नाम था ये आपको बताना है। पहले रखा है लिबरल दल, फासिस्ट दल, कम्युनिस्ट दल, डेमोक्रेटिक दल। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो क्या हो जाएगा? कम्युनिस्ट दल, ये बिल्कुल राइट रहने वाला है। मुसोलिनी के दल का नाम क्या था? कम्युनिस्ट दल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? द्वितीय विश्व युद्ध जो हुआ था वह कब शुरू हुआ था ये आपको बताना है। अठारह उन्नीस सौ अट्ठाईस में, उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ पैंतीस में, उन्नीस सौ उनतालीस में। तो जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में स्टार्ट हुआ था और खत्म कब हुआ था? 1945 में समाप्त हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध, ठीक है। हिरोशिमा नागासाकी पर परमाणु बम छोड़ने के बाद में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी और उसी समय क्या हो गया था? द्वितीय विश्व युद्ध समाप्त हो गया था। आगे बढ़ते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ कब स्थापित हुआ? रूस जापान युद्ध के बाद, प्रथम विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, बाल्कन युद्ध के बाद, कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? 1945 में हुई थी। कब हुई थी? द्वितीय विश्व युद्ध के बाद हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर ग हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर 1871 के बाद जर्मनी का राजा कौन था? 1871 के बाद जर्मनी का राजा कौन था? Bismarck, Hitler first, sorry William first, William second था, हिटलर कौन था यहाँ पर आपको बताना है। 1971 के बाद, 1971 के बाद जो हिटलर, जो जर्मनी का जो राजा था वह कौन था ये आपको बताना था। तो कौन हो जाएंगे? विलियम फर्स्ट हो जाएंगे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, बर्लिन कांग्रेस कब स्थापित हुई? जो बर्लिन कांग्रेस थी वो कब स्थापित हुई थी ये आपको बताना है। अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ नब्बे, अठारह सौ अठासी, अठारह सौ अठहत्तर, कौन सा बिल्कुल राइट होगा?
बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का 1871 में स्थापित की गई थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा 1848 में क्रांति के उपरांत लुई फिलिप के इंग्लैंड भाग जाने के बाद समाजवाद नेता लामार्टिने किस सरकार की घोषणा की थी? लामार्टिने ने किस सरकार की घोषणा की थी, ये आपको बताना है। प्रजातंत्र, राजतंत्र, गणतंत्र या फिर स्वेच्छाचारी। 1848 में क्रांति के उपरांत लुई फिलिप के इंग्लैंड भाग जाने के बाद समाजवादी नेता कौन थे? ये थे लामार्टिने ने किस सरकार की घोषणा की थी, ये आपको बताना है। तो उन्होंने की थी गणतंत्र सरकार की घोषणा। आगे बढ़ते हैं, लुई फिलिप के समय फ्रांस के फ्रांस में कौन सा शासन सम्मिलित था? लुई फिलिप के समय फ्रांस में कौन सा शासन प्रचलित था, ये आपको बताना है। लोकतंत्र, गणतंत्र, प्रजातंत्र या फिर राजतंत्र। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजतंत्र। राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ, ठीक है। कुछ क्वेश्चनों पे ही है, आगे आपको नहीं देखने को मिलेंगे, ठीक है। देख रहे हैं आप, बस यही दो क्वेश्चन और रह गए हैं। आगे देखते हैं, यहाँ पर कह रहा है फ्रांस में 19 दिसंबर 1848 में राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन सा व्यक्ति उम्मीदवार नहीं था, ये आपको बताना है। फ्रांस में 19 दिसंबर 1848 में राष्ट्रपति के चुनाव में निम्न में से कौन सा व्यक्ति उम्मीदवार नहीं था? लुई नेपोलियन या फिर हो जाता है तुम्हारा लेद्रो रोला, जनरल कैबिग्नेक तथा सम्राट मेटरनिख। तो ये बहुत ही अटपटे नाम है, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है। तो यहाँ पर जो होते हैं सम्राट मेटरनिख, ये वहां पर उम्मीदवार नहीं थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है 19 दिसंबर 1848 में राष्ट्रपति चुनाव के दौरान किसको जनता ने अपना राष्ट्रपति चुना था, ये आपको बताना है। 19 दिसंबर 1848 में राष्ट्रपति चुनाव के दौरान किसको जनता ने अपना राष्ट्रपति चुना था, ये आपको बताना है। या क्या हो जाएगा कैबिग्नेक, लुई नेपोलियन थर्ड या फिर लेद्रो रोला, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा? तो जो 1848 में जो राष्ट्रपति चुना गया था वो हो जाता है लुई नेपोलियन थर्ड। आगे देखते हैं, नेपोलियन ने राष्ट्रपति पद कब ग्रहण किया? नेपोलियन ने राष्ट्रपति पद कब ग्रहण किया था, ये आपको बताना है। 20 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस या फिर 21 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस, सॉरी अठारह सौ अड़तालीस, बीस नवंबर अठारह सौ अड़तालीस या फिर हो जाता है 21 नवंबर अठारह सौ अड़तालीस। क्योंकि उन्नीस दिसंबर अठारह सौ अड़तालीस में क्या होता है, राष्ट्रपति जनता ने चुना था, ठीक है। तो वही पूछ रखा है, अब इन्होंने कब पद ग्रहण किया था ये आपको बताना है, ठीक है।
तो ये हो जाता है 20 दिसंबर 1948 में, क्योंकि 19 में क्या हुआ था, जनता ने चुना था और एक दिन के बाद उन्होंने क्या ली थी, शपथ ली थी। तो उन्नीस बीस दिसंबर उन्नीस सौ अठारह सौ अड़तालीस, ठीक है, हो जाता है आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मैं आपके सामने एक सिद्धांत, एक कारण तथा एक पराजय रखता हूं। मैं आपके सामने एक सिद्धांत, एक कारण, एक पराजय रखता हूं। सिद्धांत है जनता की प्रभुत्ता, कारण है एक समाजवाद और पराजय है वाटरलू की है, किसने कहा था, ये आपको बताना है, ठीक है। नेपोलियन प्रथम ने, नेपोलियन द्वितीय ने, नेपोलियन तृतीय ने या फिर लुई फिलिप ने। यहाँ पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नेपोलियन थर्ड ने कहा था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति लुई नेपोलियन ने नवीन संविधान कब लागू किया? जो राष्ट्रपति लुई नेपोलियन थे उन्होंने नवीन संविधान कब लागू किया था, ये आपको बताना है। चौदह जनवरी अठारह सौ बावन, चौदह जनवरी अठारह सौ साठ, चौदह जनवरी अठारह सौ बासठ, चौदह जनवरी अठारह सौ चौसठ। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो राष्ट्रपति लुई नेपोलियन ने नवीन संविधान कब लागू किया था? चौदह जनवरी अठारह सौ बावन में लागू किया था। आगे बढ़ते हैं, फ्रांस ने नेपोलियन थर्ड ने कब द्वितीय गणतंत्र समाप्त किया था, ये आपको बताना है। फ्रांस ने नेपोलियन थर्ड ने फ्रांस सॉरी फ्रांस से नहीं कह रहा हूं से फ्रांस से नेपोलियन थर्ड ने कब द्वितीय गणतंत्र समाप्त किया था, ये आपको बताना है। कौन सा बिल्कुल राइट हो जाएगा, फ्रांस से समाप्त किया था द्वितीय गणतंत्र, ठीक है। यहाँ पर रखा है दस दिसंबर अठारह सौ बावन में, दो दिसंबर अठारह सौ बावन में, या फिर आठ दिसंबर अठारह सौ बावन में, पाँच दिसंबर अठारह सौ बावन में। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, तो वह हो जाएगा दो दिसंबर अठारह सौ बावन में फ्रांस से नेपोलियन थर्ड ने द्वितीय गणतंत्र को समाप्त किया था। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मजदूरों की दशा को सुधारने के लिए नेपोलियन तृतीय ने किस सोसाइटी की स्थापना की थी, ये आपको बताना है। मजदूरों की दशा को सुधारने के लिए नेपोलियन तृतीय ने किस सोसाइटी की स्थापना की थी? Worker society, help society, friendly society या इनमें से कोई नहीं। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? तो कौन सा राइट होगा? फ्रेंडली सोसाइटी यहाँ पर बनाई थी, ठीक है, इसकी स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपोलियन तृतीय ने जनता को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किन समितियों की स्थापना की? नेपोलियन तृतीय ने जनता को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए किन समितियों की स्थापना की थी, आपको बताना है। सरकारी समिति, कृषक समिति, आर्थिक सहायता समिति, किसान समिति। कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो यहाँ पर आर्थिक सहायता की बात हो रही है तो कौन सी हो जाएगी? सहकारी समिति होगी या आर्थिक, आर्थिक नहीं सहकारी होगी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का सहकारी समिति, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर का ही रहने वाला है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है नेपोलियन थर्ड के समय के उस प्रसिद्ध लेखक का नाम बताइए जो नेपोलियन थर्ड के विरुद्ध लिखता था, जो नेपोलियन थर्ड के ही विरुद्ध लिखता था और नेपोलियन थर्ड के ही समय में था, तो वह कौन है? रूसो, मोंटेक्यू, मोंटेस्क्यू या फिर विक्टर रोगो या फिर दांतो। तो कौन यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है, ठीक है। तो जो नेपोलियन था इसके विरुद्ध नेपोलियन के ही समय में कौन लिखता था? विक्टर ह्यूगो लिखता था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं वाटरलू का युद्ध कब हुआ था। वाटरलू का युद्ध जो हुआ था वो कब हुआ था ये आपको बताना है। 15 जून 1815 में या फिर 18 जून 1815 में, 20 जून 1815 में, 30 जून 1815 में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो वाटरलू का जो युद्ध हुआ था वो हुआ था 18 जून 1815 में। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं नेपोलियन की मृत्यु कब हुई थी, ये आपको बताना है। वेरी वेरी Important question है। नेपोलियन की मृत्यु कब हुई थी? 5 मई 1705, 5 मई 1821, 5 मई 1825, 5 मई 1890। तो यहाँ पर राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा बिल्कुल राइट, 5 मई 1821 में नेपोलियन की मृत्यु हुई थी, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ दे रखा है तुम्हारा वियना सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? जार अलेक्जेंडर प्रथम ने, फ्रांसिस द्वितीय प्रथम ने, फ्रेडरिक विलियम ने या फिर मेटरनिख ने। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो कह रहा है वियना सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी, फटाफट इसका आंसर देना है। जो वियना सम्मेलन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? मेटरनिख ने की थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं वियना सम्मेलन में ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व किसने किया था? जो वियना सम्मेलन हुआ था उसमें ब्रिटिश सरकार की तरफ से प्रतिनिधित्व किसने किया था ये आपको बताना है। टेलीरो, मेटरनिख, कैसलरे तथा फ्रांसिस प्रथम। कौन सा यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है? तो ये किसने किया था? वियना सम्मेलन में ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधित्व किया था कैसल कैसल रे ने। किसने? कैसल रे ने किया था। आगे बढ़ते हैं, वियना सम्मेलन के समय ऑस्ट्रेलिया का सम्राट कौन था? वियना सम्मेलन के समय ऑस्ट्रेलिया का जो सम्राट था वो कौन था? फ्रांसिस प्रथम या फिर कैसल रे, टेलीरो या फिर मेटरनिख। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आप सबको बताना है, ठीक है। वियना सम्मेलन के समय समय जो ऑस्ट्रेलिया था ऑस्ट्रेलिया था उसका जो सम्राट कौन था वो हो जाता है फ्रांसिस प्रथम। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का रहने वाला। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर राइट्स ऑफ मेन के लेखक कौन है? राइट्स ऑफ मेन के लेखक कौन है ये आपको बताना है। टॉमस पेन, अलेक्जेंडर प्रथम या फिर कैटलवी या फिर होता है हेजन। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर का रहने वाला है, ठीक है। राइट्स ऑफ जो टाइम है वो किसकी है? वो अपनी हो जाती है टॉम्स पेन की। किसकी? टॉम्स पेन की हो जाती है, ऑप्शन नंबर का यहाँ पर बिल्कुल राइट होगा। अगले कह रहा है पवित्र संघ किसके मस्तिष्क की उपज थी? जो पवित्र संघ जो है वो किसके मस्तिष्क की उपज थी ये आपको बताना है। जार निकोलस द्वितीय की, निकोला जो नेपोलियन तृतीय की, अलेक्जेंडर प्रथम की या फिर कैसल रे की। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है ये आपको बताना है। तो जो पवित्र संघ जो है वो किसके मस्तिष्क की उपज है? ये हो जाती है अलेक्जेंडर प्रथम की। किसकी? अलेक्जेंडर प्रथम की। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा हो जाएगा। आगे देखते हैं, क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर पवित्र संघ के पवित्र संघ के घोषणा पत्र में किस देश ने हस्ताक्षर नहीं किए? पवित्र संघ के घोषणा पत्र में किस देश ने हस्ताक्षर नहीं किए थे, ये आपको बताना है। ऑस्ट्रेलिया, रूस, प्रसा, इंग्लैंड, कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट होगा? तो पवित्र संघ के घोषणा पत्र में किसने हस्ताक्षर नहीं किए थे, तो वह हो जाता है अपना कौन? इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया? भाई इंग्लैंड होगा, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर घ। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, वियना की संधि कब हुई? ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हो चुका है। वियना की संधि कब हुई आपको बताना है। 1815 में, 1817 में, 1802 में या फिर 1805 में, कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो इसका राइट आंसर रहने वाला है 1815 में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है तुम्हारा? मॉन्टेस्क्यू की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम था, ये आपको बताना है। मॉन्टेस्क्यू की प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या था? कानून की आत्मा, सामाजिक समझौता, मीन कैंप या इनमें से कोई नहीं, कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो जो मॉन्टेस्क्यू थे उनकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम था सामाजिक समझौता। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यदि रूसो, क्वेश्चन कह रहा है यदि रूसो नहीं होता तो फ्रांस की क्रांति भी नहीं होती, यह कथन किसका है? यदि रूसो नहीं होता तो फ्रांस की क्रांति भी नहीं होती, यह कथन किसका है? रूसो का, नेकर का, नेपोलियन का या फिर मैटरनिख का? कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ठीक है। यदि रूसो नहीं होता तो फ्रांस की क्रांति नहीं होती, ये किसने कहा है? नेपोलियन ने कहा है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे देखते हैं, यहाँ पर कह रहा है क्रांति का पुत्र किसे कहा जाता है, ये आपको बताना है। नेपोलियन को, हिटलर को, मुसोलिनी को, इनमें से कोई नहीं। तो भाई इस पर टिक लगा रखा है, क्रांति का पुत्र कहते हैं नेपोलियन को। बहुत important question. आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है नेपोलियन जिंदगी के अंतिम दिन कहाँ रहा? नेपोलियन जो था उसके जिंदगी के जो अंतिम दिन थे वह कहाँ रहा था, ये आपको बताना है, ठीक है। नेपोलियन जिंदगी के अंतिम दिन कहाँ रहा था? फ्रांस में, इटली में, जर्मनी में या फिर सेंट हेलेना में? कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर पर रहने वाला है, ठीक है। तो जो नेपोलियन जो था वो जिंदगी के अंतिम समय कहाँ रहा था? सेंट हेलेना में रहा था। कहाँ था? सेंट हेलेना में। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है तुम्हारा दिदेरो ने किस ग्रंथ को लिखा था? जो दिदेरो था वो उसने किस ग्रंथ को लिखा था, ये आपको बताना है। कानून की आत्मा, इमाइल या विश्वकोश, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है, ठीक है। तो दिदे दिदेरो ने किस ग्रंथ को लिखा था? वह लिखा था किसको? विश्वकोश को लिखा था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, शक्ति विभाजन के सिद्धांत का प्रतिपादन था। शक्ति विभाजन के सिद्धांत का प्रतिपादन था, कौन था ये आपको बताना है। मोस्ट मॉन्टेस्क्यू, रूसो, वोल्टेयर तथा एडम। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? तो शक्ति विभाजन का सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? मॉन्टेस्क्यू ने किया था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का यहाँ पर रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 127 कह रहा है मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है, मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है परंतु प्रत्येक स्थान पर जंजीरों से जकड़ा हुआ है, किसने कहा? मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है परंतु प्रत्येक स्थान पर जंजीरों से जकड़ा हुआ है, यह किसने कहा था? रूसो ने, मोंटेस्क्यू ने, वोल्टेयर ने तथा एडम ने। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या रहने वाला है ये आपको बताना है। तो मनुष्य स्वतंत्र रूप से पैदा हुआ है परंतु प्रत्येक स्थान पर जंजीरों से जकड़ा हुआ है, ये कहा है रूसो ने। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, नेपोलियन की महाद्वीपीय व्यवस्था किसके खिलाफ थी? जो नेपोलियन था उसकी महाद्वीपीय व्यवस्था जो थी किसके खिलाफ थी आपको बताना है, रूस के, ऑस्ट्रेलिया के, प्रसा के या फिर इंग्लैंड के। तो नेपोलियन की जो महाद्वीपीय व्यवस्था थी वो खिलाफ किसके थी? इंग्लैंड के थी। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर घा। आगे देखते हैं, वाटरलू के युद्ध के बाद नेपोलियन कहाँ भेजा गया? जब वाटरलू का युद्ध हो गया था उसके बाद जब नेपोलियन था उसे कहाँ भेजा गया था ये आपको बताना है। जेल में, इंग्लैंड में, सेंट हेलेना के द्वीप पर या फिर अमेरिका में, ये आपको बताना है कौन सा बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। तो वाटरलू के युद्ध के बाद नेपोलियन को कहाँ भेजा गया था? सेंट हेलेना के द्वीप पर भेज दिया गया था। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर स्पेन के नासूर ने मुझे मार डाला, यह कथन किसका है? स्पेन के नासूर ने मुझे मार डाला, यह कथन किसका है ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट होगा। कह रहा है टेलीफेंड, नेपोलियन, पिटदी, पंगर या फिर हो जाता है मेडलिन। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? स्पेन के नासूर ने मुझे मार डाला, यह कथन किसका है? यह कथन किसका हो जाएगा? नेपोलियन का हो जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा, ठीक है। और फ्रेंड्स जिन लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए है ना, जिन लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए उसमें क्या है, तीन से चार बुक आपकी हो जाती हैं, ठीक है, वहाँ से क्वेश्चन लिए गए हैं और कुछ important question बनाए गए हैं, तो आपके बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं और वहीं से आपके क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स PDF download करना है तो टेलीग्राम का लिंक नीचे है, वहाँ पे जाके आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और इसके नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ भी डाउनलोड यहाँ पर आप कर सकते हैं, B A, B S C, B com सभी के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्या रहा है तुम्हारा, बिला फ्रेंक संधि किन किन देशों के मध्य हुई? जो बिला फ्रैंक संधि हुई थी वो किन किन देशों के मध्य हुई थी ये आपको बताना है। फ्रांस रूस, फ्रांस ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस इटली या फिर फ्रांस जर्मनी, कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो जो बिला फ्रैंक की संधि हुई थी वो हुई थी किसके? फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया के बीच, ठीक है। आगे देखते हैं, किस युद्ध के उपरांत नेपोलियन तृतीय ने अपनी सेना सहित आत्मसमर्पण किया? क्वेश्चन कह रहा है किस युद्ध के उपरांत नेपोलियन तृतीय ने अपनी सेना सहित आत्मसमर्पण किया था, किसके आ, कब किया था ये आपको बताना, किस युद्ध के उपरांत। पहले रखा है फ्रैंको प्रूशियन युद्ध, वाटरलू युद्ध, सैडोवा युद्ध या फिर स्पेन युद्ध। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है आपको बताना है। यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फ्रैंको प्रेशियन युद्ध के बाद नेपोलियन तृतीय ने सेना सहित आत्मसमर्पण किया था। आगे बढ़ते हैं, नेपोलियन तृतीय किस धर्म का अनुयायी था? तो नेपोलियन तृतीय था वो किस धर्म का अनुयायी था ये आपको बताना है। कैथोलिक धर्म, प्रोटेस्टेंट धर्म, उपयुक्त दोनों, उपयुक्त में से कोई नहीं। यहाँ पर राइट आंसर लगा ही रखा है कैथोलिक धर्म, ऑप्शन नंबर का बिल्कुल राइट होगा। आगे देखते हैं, फ्रांस की निर्णायक पराजय 1870 ईस्वी में कहाँ हुई?
फ्रांस की निर्णायक पराजय 1870 ईस्वी में कहाँ हुई थी आपको बताना है। सेडॉन, पिडमांड, मेटड मेटज तथा गैम्बेटा। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ठीक है। फ्रांस की निर्णायक पराजय 1870 ईस्वी में कहाँ हुई थी? ये हुई थी आपकी सेडान में। कहाँ हुई थी? सेडान में। आगे बढ़ते हैं, फ्रांस में तृतीय गणराज्य की स्थापना की गई। फ्रांस में तृतीय गणराज्य की स्थापना की गई थी, कब की गई थी? 10 दिसंबर 1870 में, 4 दिसंबर 1870 में, 10 जनवरी 1875 में या 4 दिसंबर 1875 में। राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? फ्रांस में तृतीय गणराज्य की स्थापना कब की गई? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? 4 सितंबर 1870 में। कौन सा? 4 सितंबर 1870 बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, फ्रांस में तृतीय तृतीय गणराज्य की स्थापना का कार्य कब पूरा हुआ? फ्रांस में जो तृतीय गणराज्य की स्थापना हुई थी उसका कार्य कब पूरा हो गया था ये आपको बताना है, कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है। 1880, 1890, 1870, 1860। राइट आंसर क्या रहने वाला है? 1880, ठीक है। वेरी वेरी important question आता है। आगे देखते हैं, यहाँ पर फ्रैंकफर्ट की संधि किन देशों के मध्य हुई? क्वेश्चन कह रहा है फ्रैंकफर्ट की संधि किन देशों के मध्य हुई थी? फ्रांस जर्मनी, फ्रांस रूस, फ्रांस इंग्लैंड, फ्रांस भारत। कौन सा यहाँ पर राइट होगा? फ्रैंक फ्रैंकफर्ट की संधि। फ्रैंकफर्ट की संधि किसके बीच हुई थी? तो ये हो जाता है फ्रांस और Germany, right answer option number का। आगे देखते हैं, यहाँ पर फ्रांस के तृतीय गणराज्य गणतंत्र की कार्यपालिका ने किसे पहला प्रधानमंत्री नियुक्त किया? फ्रांस की तृतीय गणतंत्र की कार्यप्रणाली ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया था ये आपको बताना है। बिस्मार्क को, बुर्दो को, थियर्स को, हिटलर को। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर आपका रहने वाला है? तो राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? बुर्दो को, ठीक है। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 1871 ईस्वी में 1871 ईस्वी से 1914 ईस्वी के काल को विश्व राजनीति के इतिहास में किस युग के नाम से जाना जाता है ये आपको बताना है। बिस्मार्क युग, नेपोलियन युग, हिटलर युग या फिर सशस्त्र शांति का युग। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है ये आपको बताना है, ठीक है। देखो 1871 से लेकर 1914 का जो था उसे हम क्या कहते हैं? सशस्त्र शांति का युग कहा जाता है। क्या कहता है? सशस्त्र शांति का युग कहा जाता है। अगले बढ़ते हैं, यहाँ पर कह रहा है क्योंकि उसके बाद ही किसका युद्ध हुआ था, मतलब प्रथम विश्व युद्ध और सेकेंड बार स्टार्ट हुआ था। आगे बढ़ते हैं, मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ? जो मोरक्को कांड हुआ था वो कब हुआ था? 1905 1906, 1905 से 6, सॉरी 5 से 6, 5 से 6, 18 से, ठीक है, 1705 से 6 या फिर 1605 से 6। मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ?
मोरक्को कांड किस वर्ष हुआ था? तो ये हुआ था 1905 से 6 तक, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, द्वितीय हैंग सम्मेलन किस वर्ष हुआ था या, या कब हुआ था, ये आपको बताना है। द्वितीय हैग सम्मेलन कब हुआ था? 1905, 1907, 1909, 1911। द्वितीय हैग सम्मेलन, तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? 1907, ऑप्शन नंबर खा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 1907 ईस्वी के द्वितीय हैग सम्मेलन के समय रूस का सम्राट कौन था, ये आपको बताना है। 1907 में द्वितीय हैग सम्मेलन जब हुआ था उस समय रूस का सम्राट जो था वो कौन था, ये आपको बताना है। निकोलस प्रथम, विलियम प्रथम, निकोलस द्वितीय, विलियम द्वितीय। तो यहाँ पर राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा निकोलस द्वितीय। आगे बढ़ते हैं, प्रथम बल्कन युद्ध कब हुआ? प्रथम बल्कन युद्ध कब हुआ था, ये आपको बताना है। 1912 में, 1915 में, 1917 में, 1919 में। जो बल्कन युद्ध हुआ था प्रथम, वह कब हुआ था? तो ये हुआ था 1912 में। इस पर टिक लगा हुआ है, कोई बात नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर द्वैध संधि कब हुई? उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ नब्बे में, या फिर अठारह सौ इक्यानवे में, या फिर अठारह सौ बानवे में, या फिर अठारह सौ तिरानवे में। सभी पे ऑप्शन लगा रखा है, अब आपको चूज करना है कौन सा राइट होगा। तो द्वैध संधि कब हुई थी? अठारह सौ इक्यानवे में हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध के समय मित्र देशों में कौन कौन से देश सम्मिलित थे? किसमें? मित्र देशों में कह रहा है कौन कौन से देश सम्मिलित थे? इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, उपयुक्त तीनों। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? इंग्लैंड भी था, फ्रांस भी था, रूस भी था, तो यहाँ क्या हो जाएगा? उपयुक्त तीनों हो जाएंगे, क्योंकि मित्र देशों में तीनों देश शामिल थे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर प्रथम विश्व युद्ध के समय धुरी राष्ट्र में निम्न में से कौन सा देश सम्मिलित नहीं था? प्रथम विश्व युद्ध में के समय धुरी राष्ट्रों में निम्न में से कौन सा देश सम्मिलित नहीं था, ये आपको बताना है। जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, टर्की या फिर इटली। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? प्रथम विश्व युद्ध में धुरी राष्ट्रों में जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और टर्की ये तीनों थे, मगर इटली नहीं था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर घ यहाँ पर रहने वाला है। आगे देखते हैं, यहाँ पर आगे कह रहा है प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? 28 जून 1914 में, या फिर 28 जून 1915 में, 28 जून 1916 में, 28 जून 1917 में। आपको पता है ना 15 में, ना 17 में, ना ना 16 में स्टार्ट कब हुआ था? स्टार्ट हुआ था 1914 में। तो 28 जून 1914 में स्टार्ट हुआ था और समाप्त कब हुआ था? 1918 में समाप्त हो गया था। आगे देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया जर्मनी जर्मनी गठबंधन किस सन में हुआ? ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी जो गठबंधन हुआ था वो किस सन में हुआ था, ये आपको बताना है। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा?
अठारह सौ अठारह सौ अठहत्तर में, अठारह सौ उनहत्तर में, अठारह सौ अस्सी में। तो जर्मनी सॉरी ऑस्ट्रेलिया और जर्मनी जो गठबंधन हुआ था वो हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में, ठीक है, अठारह सौ उनासी में, सॉरी अठारह सौ उनासी में। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे बढ़ते हैं, बर्लिन सम्मेलन कब हुआ? बर्लिन सम्मेलन कब हुआ? ये रिपीटेड क्वेश्चन मुझे लग रहा है। अठारह सौ पचास, अठारह सौ चौरासी पिचासी में या अठारह सौ पिचासी छियासी में, अठारह सौ छियासी सतासी में कब हुआ था ये आपको बताना है। तो बर्लिन सम्मेलन कब हुआ था? अठारह सौ चौरासी पिचासी में हुआ था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नाजी दल का चिन्ह क्या था? जो नाजी दल था उसका चिन्ह बताना है क्या था? स्वास्तिक, त्रिशूल या फिर चील। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? तो जो नाजी दल था उसका चिन्ह था स्वास्तिक। क्या था? स्वास्तिक। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, रोम बर्लिन समझौता कब हुआ? रोम और बर्लिन समझौता जो हुआ था वो कब हुआ था ये आपको बताना है। अक्टूबर 1936 में, मार्च 1936 में, सितंबर 1936 में। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो ये हो जाता है कौन सा बिल्कुल राइट आंसर, तो ये हो जाएगा अक्टूबर 1936 में समझौता हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य की संख्या है ये आपको बताना है कितनी है। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्यों की संख्या कितनी है, ये आपको स्थायी कितने हैं, स्थायी है पाँच, अभी पूछ रखा है टोटल कितने हैं ये आपको बताना है। तो कितने हो जाते हैं, तिरानवे, नब्बे, बानवे या फिर इक्यानवे। तो राइट आंसर हो जाएगा एक सौ तिरानवे हैं। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के सदस्य स्थायी सॉरी सदस्यों की संख्या कितनी है, वह हो जाती है अपनी एक सौ तिरानवे। महिलाएं कितनी हैं, पंद्रह, ये भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं, चार, पाँच, छः, सात। कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट रहने वाला है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ की बात करें, इसके अंग जो हो जाते हैं वो कितने जाते हैं, छह हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है ये आपको बताना है। जेनेवा में, हैग में, न्यूयॉर्क में या फिर दिल्ली में। तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क में है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। आगे बढ़ते हैं, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई? फटाफट इसका आंसर देना है। उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ छियालीस। आपको पता है संयुक्त राष्ट्र संघ या फिर यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? मतलब द्वितीय विश्व युद्ध समाप्ति के बाद 1945 में की गई थी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध कब समाप्त हुआ ये आपको बताना है। तो सबको पता है कि द्वितीय विश्व युद्ध हिरोशिमा नागासाकी पर परमाणु बम गिराने के बाद समाप्त हो गया था, तो 1945 में समाप्त हुआ था। आगे बढ़ते हैं, यूएनओ के स्थायी सदस्य जिन्हें वीटो पावर हासिल है वह कितने हैं, ये आपको बताना है। अभी आपको बताया था मैंने स्थायी सदस्य कितने हैं, पांच हो जाते हैं। राइट आंसर ऑप्शन नंबर गा, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पर कह रहा है द्वितीय विश्व युद्ध के लिए कौन जिम्मेदार रहा? द्वितीय विश्व युद्ध के लिए कौन जिम्मेदार रहा था, ये आपको बताना है। रूस, इटली, अमेरिका या फिर जर्मनी। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है? द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उसका जिम्मेदार कौन था? उसका जिम्मेदार था Germany. Right answer option number घ अपना हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जर्मनी ने किस देश पर आक्रमण करके द्वितीय विश्व युद्ध शुरू किया? जर्मनी ने किस देश पर आक्रमण किया था उसके बाद द्वितीय विश्व शुरू हुआ था? रूस, पोलैंड, फ्रांस, अमेरिका। किस पर किया था ये आपको बताना है। तो जर्मनी ने पोलैंड पर आक्रमण किया था और द्वितीय विश्व युद्ध वहीं से शुरू हो गया था। आगे बढ़ते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ? उनतालीस में, चालीस में, इकतालीस में, पैंतालीस में। सभी को पता है कब हुआ था, उन्नीस सौ उनतालीस में स्टार्ट हुआ था, उन्नीस सौ पैंतालीस में समाप्त हो गया था। आगे बढ़ते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई? बयालीस, तैतालीस, चवालीस, पैंतालीस। इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर का उन्नीस सौ पैंतालीस। आगे बढ़ते हैं, आगे कह रहा है क्वेश्चन कि अमेरिका ने 9 अगस्त 1945 को जापान के किस शहर पर बम फोड़ा था, ये आपको बताना है। 6 अगस्त और 9 अगस्त को फोड़ा था, आपको पता ही है। 6 अगस्त को क्या हो जाएगा? 6 अगस्त को है ना, 9, ये अपना कौन सा है, 9 अगस्त को तो नागासाकी पर फोड़ा था, तो 6 अगस्त क्या हो जाएगा? हिरोशिमा पर, ठीक है। 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर और हो जाएगा 9 अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को नागासाकी पर छोड़ा गया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, 6 अगस्त 1945 को जापान के किस नगर पर बम अमेरिका ने डाला था? देखो फिर रिपीट, ये मैंने भी बताया था। 6 अगस्त को किसने था? हिरोशिमा पर छोड़ा था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, तुम्हारा मेजी सरकार ने उद्योग मंत्रालय की स्थापना कब की? जो मेजी सरकार थी उसने उद्योग मंत्रालय की स्थापना कब की थी, आपको बताना है। अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ चौहत्तर, अठारह सौ उनहत्तर या फिर अठारह सौ तिहत्तर। तो राइट आंसर हमारा कौन सा रहने वाला है? मेजी सरकार ने उद्योग मंत्रालय की स्थापना कब की थी? 1870 में की थी। राइट आंसर ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं, तोकुगावा वंश के बाद जापान का सम्राट किस वंश से बना? तोकुगावा वंश के बाद जापान का सम्राट किस वंश से बना, ये आपको बताना है। तोकुगावा वंश के बाद जापान का जो सम्राट बना था वो किस वंश से बना था? तो पहला देखा है मेजी, कुंगफू, मांचू या फिर ताइपिंग। तो कौन सा यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ये आपको बताना है, ठीक है।
तो कौन सा राइट हो जाएगा? Meiji, right answer option number का। आगे बढ़ते हैं, सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में किस वंश का शासक जापान का सम्राट बना? सन अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में किस वंश का शासक जापान का सम्राट बना था, ये आपको बताना है। मांचू, मेजी, कुंगफू, ताइपिंग। यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? अठारह सौ अड़सठ में कौन बना था? मेजी वंश से बना था। राइट आंसर ऑप्शन नंबर खा। आगे देखते हैं, यहाँ पर दे रखा है मुत्सुहितो जापान का शासक कितने वर्ष की उम्र में बना? मुत्सुहितो जापान का शासक कितने वर्ष की उम्र में बना था? तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। तो राइट आंसर लगा ही रखा है, कौन सा? चौदह वर्ष की उम्र में बना था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा, मेजी क्या है, इसका अर्थ क्या है? मेजी क्या है, इसका अर्थ क्या है? नगर, उपाधि, व्यक्ति का नाम या फिर देश। तो ये क्या थी? एक उपाधि थी, है ना, वंश की उपाधि थी। आगे बढ़ते हैं, आगे कह रहा है यहाँ पर पैजी वंश का प्रथम शासक बना कौन? पैजी वंश का, पैजी वंश का प्रथम शासक कौन बना था, ये आपको बताना है। मुत्सुहितो, ब्रूसली, शोगुन या फिर मिकांडो। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर अपना रहने वाला है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो कौन जाता है? मुत्सुहितो। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर का। कौन हो जाएगा? ऑप्शन नंबर का। तो यहाँ पर हमारा जो हो जाता है पार्ट थर्ड, कौन हो जाता है? पार्ट जो सॉरी पार्ट सेकंड जो हो जाता है हिस्ट्री सेकंड का, BA 3rd के हिस्ट्री सेकंड का जो पार्ट सेकंड हो जाता है, ठीक है, वो यहाँ पर समाप्त हो जाता है। पार्ट फर्स्ट भी आपको मैंने प्रोवाइड कर रखा है, डिस्क्रिप्शन में दे रखा है उसका लिंक, वहां पर आपको 80 तक दे रखे थे, अब यहाँ पर 81 से लेकर कितना है 1069 तक आपके क्वेश्चन यहाँ पर मैंने करा दिए। तो फ्रेंड्स आपके एक सौ उनहत्तर क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं एक बुक से, ठीक है। इनको फटाफट लगा लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और भी आपको बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे PDF में, ठीक है। Bsc Bsc sorry BA part third के, हिस्ट्री के सेकंड पेपर के बहुत सारे क्वेश्चन अभी आपके लिए PDF में और बचे हुए हैं, आप देख सकते हैं कितने सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है। बाकी आपके लिए भी ये मिल जाते हैं, PDF आप डाउनलोड कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में देखा है टेलीग्राम का लिंक, वहां पर जाके आप इस PDF को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं और 100% आपके एग्जाम में यही क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। तो फ्रेंड्स जय हिंद, जय भारत।